देश की सबसे बड़ी जाच एजनसी, CBI के नए डिरेक्टर चुल लिये गए हैं करनाटा के DGP प्रवीन सूद CBI के नए डिरेक्टर बनने जा रहे हैं प्रवीन सूद 1986 बैच के IPS अधिकारी रहे हैं ये 14 मई 2023 से मई 2025 तक इस पत पर रहेंगे तो आईए पहले जानते हैं कि कौन है प्रवीन सूद और कैसे बने CBI के डिरेक्टर 1989 में बतौर मैसूर ASP अपने करियर के शुरुआत करने वाले प्रवीन CBI Central Bureau of Investigation के डिरेक्टर बनने जा रहे हैं इसका आदेश भी जारी हो चुका है 2004 से 2007 के बीच मैसूर के कमिशनर के तौर पर प्रवीन सूद ने पाकिस्तानी आतंकी को पगड़ने में एहम योगदान दिया था फिलहाल 2020 से वो करनाटा के DGP के तौर पर अपनी सेवाएं दे रही हैं इतना ही नहीं उन्हें 1906 में अपने बहतरीन काम के लिए मुख्यमंत्री के गोल्ड मेडल 2002 में अपनी सरहानी सेवा के लिए पुलिस मेडल और 2011 में अपने बहतरीन काम के लिए राष्ट्रपती के पुलिस मेडल से नवाज गया है और मार्च 2022 में मध्य प्रोदेश के डीजीपी बने थे प्रवीन सूद ये नाम इससे पहले भी 2019 से 2020 के बीच काफी चर्चा में रहा था जब कॉंग्रेस के एक अदावर नेता डीके शिफकुमार जेल में थे हाल ही में इस पल को यार कर वो मीडिया के सामने इमोशनल होते भी नजर आए सितंबर 2019 में 104 दिन जेल में बिताने के बाद बाहरा कर बीके शिफकुमार ने प्रवीन सूद पर कुछ आरोप लगाए थे और उन्हें बीजेपी की कट पुतली बताय था उन्हें अयोगी करार देते हुए अन्यतिक काम करने का आरोप करनाटक कॉंग्रिस अध्यक्ष ने लगाए थे इन सबसे इतर यहां ये जान लेना जरूरी है कि डैली स्पैशल पुलिस स्टैबलिश्मेंट अक्ट 2014 के तहट CBI डिरेक्टर का च्वयन तीन मेंबर की कमीटी करती है इस तीन सदस्यों वाली समीती में प्रधान मंत्री देश के मुख्य न्याइधीश और विपक्ष के नेता शामिल होते हैं इस लिहास से इस कमीटी में प्यम मोधी, CJI, D.Y. चंदर चूर और अधीर रंजन ने मिलकर प्रवीन सूद का नाम तै किया है हाला कि दाहिंदू के मुताबिक यहां कॉंग्रेस नेता अधीर रंजन ने एक अलग रुख लेते हुए प्रवीन सूद के नाम के आगे अपने विरोध का नोट भी दरज किया है क्योंकि वो उन अधीकारियों के पैनल में शामिल नहीं थे जिनने पहले CBI नदेशक के पत के लिए शौट लिस्ट किया गया था वहीं दाहिंदू के मुताबिक प्रवीन सूद का नाम उस लिस्ट में आखरी समय में डाला गया पहले उनका नाम इस लिस्ट में शामिल नहीं था 1986 बैच के आईपे सदिकारी प्रवीन 2024 में रुटायर होने जा रहे थे लेकिन अब उने CBI के डारेक्टर के तौर पर चुना गया है तो वो मई 2025 में रुटायर होंगे